हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ गाजर के अचार की बहुत ही इंस्टेंट और आसान रेसिपी। तो देखिए, गाजर के अचार की रेसिपी तो मैंने आपके साथ पहले भी शेयर की थी, लेकिन आज हम इसे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने वाले हैं और साथ ही मैं आज आपके साथ एक सीक्रेट टिप्स शेयर करूँगी, जिससे कि जो हमारा अचार है सालों साल चलेगा और कभी ख़राब नहीं होगा और बहुत ही प्यारा इसमें कलर आएगा। तो बनाना बेहद ही आसान है। तो चलते हैं बिना देरी किए हुए इसे बनाने के लिए। तो वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम गाजर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने देखिए पाँच किलो गाजर ली है। तो आज हम पाँच किलो गाजर का अचार बनाने वाले हैं। तो गाजर हमें देखिए कुछ इस तरह अच्छी अच्छी गाजर लेनी है। अब यहाँ हमने इसे अच्छे से पहले धो लिया, यानी अच्छे से पानी से साफ़ कर लेंगे और पानी को हमें अच्छे से सुखा लेना है। अब यहाँ हम देखिए इसे अच्छे से छील कर तैयार करेंगे। तो सभी गाजरों को हमें अच्छे से इस तरह पहले छील कर तैयार कर लेना है। अब यहाँ पर हम देखिए इसके आगे पीछे से थोड़ा थोड़ा कट कर देंगे। तो इस तरह हमें गाजर को अच्छे से तैयार कर लेना है। अब यहाँ इसे हम कट करेंगे तो हम देखिए इसके पहले छोटे छोटे टुकड़े कर लेते हैं। तो हम देखिए सेम साइज़ में इसके टुकड़े तैयार करेंगे। तो एक से डेढ़ इंच के हम इसके टुकड़े करेंगे। तो इस तरह हम देखिए काटेंगे तो काटने में बहुत ही आसानी होती है, यानी कोई भी पीस बड़ी छोटी नहीं होगी और बहुत ही अच्छे से कट हो जाती हैं। तो इस तरह हम इसकी लंबी लंबी पीसें कट करेंगे। तो मैं आपको दिखा दूं, देखिए इसमें जो वाइट वाइट पार्ट होता है उसे हमें अच्छे से निकाल देना है। ये जो पार्ट होता है ये हमारे गाजर के अचार को ख़राब कर सकता है, तो इसे हमें अच्छे से निकालना है। तो इसी तरह हम देखिए सभी गाजर को अच्छे से कट कर लेंगे। तो मैं आपको फिर से दिखा दूं, देखिए जो इसके अंदर का जो पार्ट होता है उसे हमें अच्छे से निकाल देना है और सेम साइज़ में हमें सभी गाजर को अच्छे से कट कर लेना है। तो इस तरह हम देखिए इसकी पतली पतली लंबी लंबी पीसें कट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने देखिए अच्छे से इसे कट कर लिया है। तो इसी तरह हमें सभी गाजर को तैयार कर लेना है। तो इस तरह हमें देखिए गाजर को कट करना है, यानी बहुत ज़्यादा मोटी पीस में भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा पतली भी पीसें नहीं करनी है। तो हमें इस तरह सेम साइज़ में इसे कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर सभी गाजर को अच्छे से कट कर लिया है। अब यहाँ पर हम देखिए इस तरह एक कपड़ा अच्छे से बिछा देंगे और सभी गाजर को हम कपड़े के ऊपर अच्छे से फैला देंगे। और ध्यान रहे कि हमें इसे धूप में नहीं सुखाना है, यानी हम इसे पाँच से छः घंटे पंखे के नीचे सुखाएंगे। तो इसे हमें छाया में सुखाना है। तो इस तरह हम देखिए गाजर को अच्छे से सुखा लेंगे, यानी इसमें जो हल्का सा मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए मुझे पाँच से छः घंटे हो चुके हैं, यानी जो हमारी गाजर है अच्छे से सूख कर तैयार है। तो ध्यान रहे कि हमें इसे धूप में नहीं सुखाना है, इसे हमें छाया में ही सुखाना है, यानी कमरे में अंदर सुखा लेंगे। तो यहाँ पर हम देखिए अब कुछ मसाले लेंगे। तो मैंने यहाँ देखिए जीरा लिया है, सादा नमक लिया है, राई लेंगे, कलौंजी लेंगे, अमचूर पाउडर लेंगे, सौंफ लेंगे और सेंधा नमक लेंगे। और यहाँ पर हम देखिए गरम मसाला लेंगे। और मैंने यहाँ पर देखिए लाल मिर्च ली है, हल्दी पाउडर लेंगे, और यहाँ पर हम देखिए मेथी दाना लेंगे और मेथी दाना के साथ ही हम यहाँ पर देखिए पिसा हुआ धनिया लेंगे। तो ये मसाले हमें पहले ही तैयार कर कर रख लेने हैं, यानी जब भी हम अचार बनाएंगे तो ये मसाले हमें पहले अच्छे से बर्तन में निकाल कर रख लेने हैं। तो अब यहाँ पर हम देखिए कढ़ाई में तेल लेंगे। तो तेल को हमें अच्छे से गर्म करना है, यानी हल्की सी इसमें धुआं उठनी चाहिए, इतनी देर हमें अच्छे से गर्म करना है। और अच्छे से गर्म करने के बाद हमें इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, यानी बहुत ज़्यादा गर्म में हम मसाले नहीं डालेंगे। तो ये देखिए हल्का सा ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम जीरा डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम हींग डालेंगे। तो हींग का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है। अब मैंने यहाँ पर देखिए 50 ग्राम मेथी दाना लिया है तो उसे हम डाल देंगे और 25 ग्राम के जितना हम इसमें राई लेंगे और 50 ग्राम के जितना ही हम यहाँ पर सौंफ लेंगे। तो देखिए सौंफ और मेथी दाना थोड़ी ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ पर हम 25 ग्राम के जितना ही अजवाइन लेंगे। अब यहाँ लेंगे हम हल्दी को। तो हल्दी को हमें देखिए तेल में डालना है और मिर्च को भी हमें तेल में डालना है। तो इस तरह हम देखिए हल्दी और मिर्च को तेल में डालेंगे तो हमारे जो अचार है उसमें बहुत ही अच्छा कलर आएगा। लेकिन आपको मैं फिर से बता दूं कि हमें बहुत ज़्यादा गर्म तेल में ये मसाले नहीं डालने हैं, नहीं तो जो हमारे मसाले हैं वो जल जाएंगे। इसे हमें हल्का सा ठंडा कर लेना है, तभी हमें मसाले को डालना है। तो सभी मसाले हमें अच्छे से मिला लेने हैं। तो यहाँ देखिए अभी हमने सारे मसाले इसमें नहीं डाले हैं, तो अब कुछ मसाले हम अभी बाद में डालेंगे। तो यहाँ देखिए मसाला डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद जो हमने गाजर ली थी तो सभी गाजर को हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ देखिए मैंने सभी गाजर को अच्छे से इसमें डाल दिया है और गाजर को डालने के बाद एक बार अच्छे से मिलाना है, यानी सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। तो देखिए इस तरह जो हम अचार बनाते हैं उसमें कलर भी बहुत ही अच्छा आता है और खाने में भी अच्छा लगता है और सालों साल चलेगा, यानी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह हम देखिए सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आपको देखने से ही लग रहा होगा देखिए अभी कितना प्यारा कलर आ रहा है इसमें। तो इस तरह हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पर हम देखिए सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद अभी मसाले हम कुछ बाद में डालेंगे। तो हमारी देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे कलौंजी को डाल देंगे। कलौंजी मैंने यहाँ पर 25 ग्राम के जितनी ली है और 25 ग्राम के जितना ही हम यहाँ पर अमचूर पाउडर लेंगे। और मैंने यहाँ पर देखिए 50 ग्राम नमक लिया है। अब यहाँ पर हम इसमें पिसा हुआ धनिया डालेंगे और 2 चम्मच के जितना हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। अब यहाँ देखिए हम इसमें सेंधा नमक डालेंगे। तो नमक हमें देखिए थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालना है। तो ध्यान रहे कि हम कोई भी अचार बनाते हैं तो हमें अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा डालना चाहिए, जिससे कि जो हमारा अचार है वो ख़राब भी नहीं होगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इस तरह हम देखिए सभी चीज़ों को डालने के बाद फिर से मिला लेंगे। तो ये जो मसाले हैं बहुत ही अच्छे से कोट हो जाते हैं, यानी जो हमारी गाजर है उसके चारों तरफ अच्छे से मसाले लग जाते हैं। तो इस तरह हमें देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो ये देखिए, आप ये जो अचार है इंस्टेंट बनाना चाहते हैं और तुरंत ही खाना चाहते हैं तो आप इसमें एक भाप दिला सकते हैं, यानी आप इसकी गैस को ऑन कर सकते हैं, जिससे कि ये एक से दो दिन में खाने लायक बन जाता है। या फिर आप इसे सालों साल चलाने वाले हैं तो आप यहाँ पर देखिए गैस का फ्लेम बंद कर दें और यहाँ पर हम देखिए अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ हम इसे देखिए पाँच से छः घंटे ठंडा होने के लिए रख देंगे, यानी हम इसे तुरंत नहीं भरेंगे डब्बे में। और ध्यान रहे कि हमें इसे किसी प्लेट से ढककर नहीं रखना है, नहीं तो जो इसमें भाप बनेगी तो हमारा उससे अचार ख़राब हो सकता है। इसे हमें किसी कागज़ से यानी अखबार से ढक कर के रखना है और जैसे ही ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसे अच्छे से किसी बर्तन में डाल देंगे। तो इस तरह आप एयर टाइट कंटेनर में इसे भरकर रख सकते हैं और ये सालों साल चलेगा, यानी कभी ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ देखिए बहुत ही प्यारा सा इसमें कलर आया है। तो मैं आपको याद दिला दूँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरी हर रोज़ आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप कहां से और कौन सी सिटी से इसे देख रहे हैं और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं। तो मिलते हैं अगली ऐसी वीडियो में। Thanks for watching.